हेलो फ्रेंड मेलकम टु सवी ताइज किछंड आज हम आपके लिए सीथाकुल की सब्जी कैसे बनाते हैं हो दिखा रहे हैं हमारे फ्रेंड बिम्ला आजकी सब्जी बना रहे हैं वहोत यह सब्जी बनाती है बहुत टेस्टी बहुत लोग ऐस्डे सब्सक्राइब दो चम्मच अमने इसमें ओल ले लिया है इसमें हम आधा चम्मच मेथी दाना डाल रहे हैं और एक पिंच छेंग यह हमारा तेल गरम हो गया है मेथी हमारी हो गई है अब इसमें प्याज डालेंगे यह हमने लंबा लंबा काटके दो प्याज ले लिये हैं जो हमने लंबे लंबे काट लिये हैं अब इनको हम मीडियम तु स्लो आज तर घीरे घीरे पकाएंगे इसमें हमने 2 हरी मिर्च ले ली हैं बारिक काटके और 8-10 करी पत्ते जो हमने 2 के सुखा के ले लिए हैं अब इनको हम धीरे धीरे दीमी आज़कर भूनते जाएंगे 5-7 मिन पिसमें लगेंगे लेकिन हमारी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी यह हमारे प्याज हो गए हैं हलके ब्राउन हमें करने पहले यह देखे हलका सुनेहरा रंगिन का हो गया है और अब इसमें हम यह सीता फल पेठा जो भी आपके हैं हमने आधा किलो लिया है इसको हमने छील के काट के धो के तियार कर लिया है अर अब हम इसमें डाल रहे हैं. अभी हमने इसमें कोई भी offense नहीं डाला है. हम इसमें डालते हुँआ कि ठोड़ी देर के लिए कैया दियाज की साथ इसको फ्राइब करेंगे. Medium to low आँच्चे हम इसको भूनेंगे थोड़ी देर के लिए 5-7 मिनद के लिए. यह बहुत ही टेस्टी बनाती है हमारी वहन सीता फल दोज की बज़ए चार रोट यह खा जाते हैं सब इतना टेस्टी लगता है बोल के इसको डिवांट पर हमें इसको बनवाना पड़ता है यह देखिए थोड़ी देर के लिए हम इसको छोड़ देंगे ऐसे ही अब हम इसमे नमक कर देते हैं यह देखिए हमने आधे चमच आधे से एत क्ज़िए diagnostic आधे से थोड़ा ज़्यादाग आप अपने स्वाथ के निसार नमक डाल लीजिएगा एड करके इसको मिक्स कर देते हैं मिक्स करके इसको थोड़ी देर के लिए भूनने के लिए रख देते हैं मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर जरूर कीजीएगा और एक बार बनागर जरूर देखेगा बहुत ही टेस्टी बनकर तयार होगा हमारा सीताफल अब पूरी पराँठे चपाती इसको की साथ बिए उसको खा सकते हैं बस इसको 57 मिन्त के लिए अब हम ढख해 छोड़ देंगे ये तीन-से चार मिनुट इसको हो गये हैं अब इसको चेक कर लेती हैं ये देखे हमारा अल्का अल्का फ्राइ बनाग चलाके किरसे दो-तिन मिनित पिर इसको रखेंगे, है हमारी ये सब्षक कर लेते हैं आनल सरा और नियुक्त बुजूकिक कृतरा, क्रिस्पी होते जा रही है यह बहुत यची रेशी के दिन लजे ने हमारे साथ शेयर की है उनका हम धन्यवाद करते हैं आप बना के जुरूर देखिएगा इसको हम दो ते मिनिट के लिए और ठब देते हैं हेलो फ्रेंड हम इसको चेक कर लेते हैं यह देखिए इसको चलाते हुए हमारा कितना अच्छी तरह से भुन रहा है यह 5-7 मिनिट हो ही हो और यह हमारा अच्छी तरह से भुन के तयार हो रहा है दो मिनिट के लिए हम इसको चोड़ देते हैं कोरोने का टाइम है फ्रेंड हलक और सीता फलकी सब्जी ओमेगा 3 से भरपूर होती है, बहुत सारे विटामिन फाइबर के साथ ही होती है, आप इसको जरूर खाएं और जरूर वनाएं, सब को खाएं और सब को खिलाएं, दो मिनिट के लिए इसको और ढपके रख देते हैं, और कोमेंट करके जरूर बताएं आपको कैसी लगी और आप किस तरह से बनाते हैं, इसको चेक कर लेते हैं, बहुत ही कम मसालों में बनने वाली सब्जी है, बहुत ही टेस्टी है, कोई भी इसको खा सकता है, ये देखिए हम इसको, बिल्कुल ही ये सौफ्ट हो गया है, और एक बार वो करने से ही टूट रह लाल-मिर्च न जेक quindi बहँ अगया है, लाल-मिर्च अमने लिए कश्मेरी लाल-मिर्च तोड़ी स सकते हैं, ये हमने लिए कसूरी मे्थी फोड़ी से अदा चमच, अदा चमच हल्दी पावडर, और ये एक चमच हमने लिया है, अमचूर पावडर, आपके पास छ्चाम हो तो आप वो भी डाल सकते हैं और ये हमने दो चमचे ने ली है ये सारे मसाला हम इसमें डाल रिखें और इसको दो तिन मिनट के लिए और हम अपने लिए छोड़ देंगे अच्छी तरह से मिक्स करके बहुत यची इसमें से खुश्बू आने लगी है और बहुत यची हमारी सब्जी बन रही है हलका साम इसको मैश कर देंगे जिनको ये मैश पसंदों मैश करें और जिनको साबोत पसंदों साबोती रहने दें ये देखे बिल्कुल पकर तयार हो गई है अब दो से तीन मिनट मसालों को गुनने के लिए अब इसको हम ढग के दो तीन मिनट के लिए छोड़ देते हैं बिल्कुल लो आज पर हमें इसको पकाना है बस हमारे मसालों ही पकने रह गए हैं बाकी सारी सब्जी हमारी रेडी है आईए इसको अब चेक कर लेते हैं यह देखिए बहुत ही अच्छी इसमें से खुश्बू आ रही है और बहुत ही हमारा अच्छी तरह से पक कर तयार हुआ हमारा सीता फल पेठा आप जो भी कहें आप इसमें चेनी की चिए गुड़ और शकर भी डाल सकते हैं वह आपको पसंद हो वह आप इसमें अड़ कर सकते हैं यह देखिए बहुत अच्छा इसमें कलर आया है और बहुत ही अच्छी इसमें से खुश्बू आ रही है एक बार जरूर बना के देखेगा मेरे तरीके से दिमला जी के तरीके से बन के सबस्यक्ति एप्लूर को अजया आईके एसको निकार लेते हूँ गैसंने बन कर दी हैज इसको आपश्बू आ रही है यह देखिए बहुत अच्छी इसमें से खुश्बू आ रही है बहुत ही अच्छा हमारा बनके तयार हुआ है बच्चे बड़े पूरी के साथ परांठे के साथ सबको खिलाएं बहुत यह अच्छा लग रहा है हमारा यह और धनिया से हमें इसको गार्निश कर देते हैं बनाईए खाईए प्रेंट और मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर जरूर कीजिएगा और कोमेंट में लिख की जरूर बताईएगा मुझे बहुत अच्छा लगेगा मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवार शुक्रिया